दोस्तो अठाइस तारिक की बात है आज होगी पांस तारिक लेकिन इपते ही कोई समाधान को निया है इस गाउं की बेटी बेटी तो बाई पूरा देश की है लेकिन नयाय नहीं मिली रहा है कैसे नयाय मिलेगा के गटनावी है वो याड के गाउं के मोजुद आदमी है उनता बात करांगे रोड है वो जाम कर रहा है पूरा और आजो भई तो दिखाजे बाई एकबरी पूरा गाउं इकठ्या हो रहे हैं तो गाउं के पंचैति लोग बुझरग लोग और के कुछ करना हे इनका बात करांगे राम राम कर देजी एकबरी राम राम ठीको जी तो कि कुछ गठना है कद की गठना है क्या साल की लड़की है यह 29 की गठना है जी 14 साल की लड़की है 29 तारिक्सी गाईब है तो इनकी जाना पर्शों डैड बोडी मिली है पर्शों मिली है पांस दिन के बाद मेली है चार दिन के बाद पाद मेली है और पहले यहीं मत पैल तो रोजा ना देख के आगर दें नहीं मेले सब से पहले फिर अपने कोन ने काया वही दर जाओ देख क्या सब्सक्राइब देखा तो एक चपल तरती दिखी उनको तो उसकी वज़ा से उनको पता लागा वह यह लड़की आहीं है जब यह लड़की गरी वाटरवक्स में उस दिन डेगी में पाने तर तीन फुट और डेगी एप कम से 15-20 फुट गहरी जो के उसमें डूबी नहीं सकत तो जब निलकी निकाला गया है ना उस टाइम एक डाक्टर भी आ था इसार से वो यह कहरा धवाई इसको गिरी को 12 गंटे हो यह ज्यादा निया है लेकिन पोस्ट मार्ट रिपोर्ट मुनों नहीं दी छाणवे गंटे तो सरा सर गल्त पतलब देखलो बाई कोण सई कोण ग पता चल गया भी डिगी में है वह तो उन न बताए पुलीस पर शारसन ने बताए वागत तो भी डिगी में देखो में अपने शतर पर जो अनमतलों सारे देख ली देख लिए पाणी उस लो लड़की मिली एन उसे पाने तीन फूरता सारा पहले अच्छ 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 पाई न उस दिन पाणे भरी हुई थी कुछ नहर पाणी आगा न उसके बाद भर गी वो तो अरना उसके कहीं घंड रहा वो कहीं भी ना पेटें पाणी ना कुछ और ने बिल्कुल चाहरा साफ ना कहीं से फूदरी छ्यानवें गंटें वोड़ी बिल्कुल फूल के फट जाती है लेकिन आपका भी यह मानना है कि बाराइगंटे होएं यूवा हैं बुझरग हैं बच्चे सारे बाई इकठे हो रहे हैं यह आप देख सको बाई जी सर यह देश काई कानून है कोई यहां नहीं है शकुल के अंदर बच्ची सुख्षीत नहीं है यह बाप एक नही सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब कर रही है और कमेटे में के फैसला हुआ है भाई दिखावां के अखिर के फैसला हुआ है यह गाम आज जागरुक हो गया तो इस अग अगर इस वे बन्याई मिल गया पूरी तैकी कातोगी तो इस गाम में अग कोई बेटी नहीं मरेगी अर इस तरह तो कोई वो नहीं होगा भाई तो भाईयो मामला है नहीं चांदर जाए लेकिन उनको अगर फांसी दे दी गई ना तो कुस्तो सुधार हो एक तो सुधार हो है अगर इनको भी कड़ी से कड़ी सजा वह कम से कम हमतिये ही कहरें इनको शाड़ां को फांसी होनी चाहिए पूरा गाहँ शंतुष्ट हना वह सजा चाहिए वने विल्कुल यह चाहिए जी हमारे-पता बैटी का दरद सब को पता जी कैसा होता है आई विल्कुल तो यह मारे बड़े बैठें जी जो यह कहेंगे जी हमने के लिए त्यार अत्यार दिल से कहीं हो चाहिए सब्सक्राइब करने में बहुत ही दिन्मिकति से चले यह कारवाई करते हैं तो भाही देखो मैं कितनी वीडियो बढ़ा हूं कितने इसे कांड दिखाऊ हूं आए दिन यह कांड उन्देरा है यूटूब खोल के देखोगे तो इतने कांड मिल जाएंगे बहुत जादा उड़ेकिस की गलती बताओं है पुलिस परसासन की पिछा जो बल्याना गाओं है वो देख्या मा और बेटा खेतमा पाए गए हैं लेकिन कोई तैकिकात नहीं कोई वो नहीं है पुलिस अवा डड़ाई कर रही है। मतलब कोई कारवाई नहीं कर रही है। लेकिन बड़ा दिल बड़ा इनना कोनो है जो इन बाया के बीच मा आ जया जो इन की बात सुने व कोई यहाँ और हैं और आज पनियार जी नह देखो कितना लत यह एड़ा है और काम करें क्यूंकर विए सच्छा इंसान जो बीच की बात या रिन गरीब है के बात सुना जी सर की करना है मेरा ये कहना है ये घटना बड़ी धर्दनाक है ये ख़तना किसी एक परिवार के साथ नहीं है ये घटना अमानवता के साथ है और जिस भी व्यक्ति ने जिन लोगों ने ये घ जो हना संख्या कम हो आगे चल करके और अपनी बेटी को बचाने के लिए आम आदमी को जो है अपनी खुद की शुरक्षा की बजाए समाजिक शुरक्षा मिले तो भाई जो डिगगी है जड़ा भाई उस बेटी की लास मिली है वो भी दिखावांगे आखिर कितवा मिली है और किस तरह तो भाई उसके बताओं कि चपल चपल मिली है उस सारी चीज़ दिखावांगे और भी तर भाई मिटिंग चाल रही है जी मिटिंग चाल रही है मिट पुरूर दिखावांगे तो वीडियो इने केलगे शेयर कर दो भाई